जय मातादी आज फिर से मैं आपके सामने उपस्थित होई हूँ आपके लिए सटीक टोट के लेकर हर बार आपके सामने अलग-अलग टोट के लेकर उपस्थित होती हूँ ताकि आपको आपका मन चाहा प्यार हासिल हो जाए क्योंकि प्यार ये एहसास तो हर किसी को हो जाता है लेकिन प्यार पा हर कोई नहीं पाता है किसी किसी को ही उनका प्यार हासिल हो पाता है यदि आप उन लोगों में से हैं जिनको अपना प्यार नहीं मिल पा रहा है आप किसी इस्तरी को चाते हैं या फिर कोई इस्तरी किसी पुरुष को चाती है और उनको पूर्ण रूप से अपना बनाना चाती है तो आज का ये टोटका आप के लिए बहुत फायदे मनसाबित होने वाला है तो चलिए मैं आपको बताती हूँ ये टोटका किस प्रकार से करना होगा, कैसे करना होगा, इस वीडियो को अंत तक देखेगा ताकि ठीक प्रकार से आपको ये समझा जाए कि ये टोटका किस तरीके से करना है ताकि आपको इसका लाब, पून, रूप से प्राफ्थ हो पाए आपको करना क्या होगा आपको लेना होगा एक लाल रंग का मारकर और साथ ही लेना होगा आपको एक वाइट कलर का पेपर जी हाँ इन दोनों के दुआरा आप इस उपाय को यदि करते हैं तो आपको आपका प्यार जरूर हासिल हो जाता है आपको इस paper के उपर लिखना होगा उस इस्तरी या उस पुरुष का नाम जिसको आप पाना चाहते हैं यदि आप इस्तरी हैं और आप किसी पुरुष को पाना चाहते हैं तो आप इस paper पर पहले उस पुरुष का नाम लिखें जैसे suppose आप जिसको चाहते हैं उनका नाम है सुरेश, आप यहाँ पर सुरेश लिखते हैं, उसके बाद आपको क्या करना है, लगाना है प्लस का साइन, इस तरीके से, यह प्लस का साइन लगाने के बाद आपको लिखना है अपना नाम, जैसे कि आपका नाम suppose सीमा है, आपको आपने लिख दिया सुरेश, या आपने लगा दिया प्लस का साइन, उसके बाद आपने लिख दिया सीमा, ये करने के बाद आपको इस कागज को इस तरीके से फोल्ड कर लेना है, इसको आप चार बार फोल्ड कीजेगा, इस तरीके से आप इसको फोल्ड कर लिजे, इसको फो देती हूं लेकिन एक चीज़ ध्यान रखेगा मंत्र का उच्चारण आपको ठीक प्रकार से करना होगा क्योंकि है मंत्र हमारी गुरु माता जी के द्वारा सिध किया जाते हैं बहुत तपस्या की है गुरु माता जी ने आप लोगों के लिए ये मंत्र लाने के लिए ये जो को उच्चारन करना है मंत्र है इस मंत्र का आपको उच्चारन करना है उसके बाद आपको उस्व्यक्ति को ध्यान में लाना है जिसको आप पाना चाहते हैं इस कागस को जलाना है जलाने के बाद इसकी राक को दो भागों में विभाजित कर देना है यानि के इसकी राक को दो हिस्सों में बाट देना है उसको दो हिस्सों में बाटने के बाद उसका एक हिस्सा आपको भेहते जल में प्रवहा कर देना है और दूसरा हिस्सा जिस व्यक्ति को अपन वश में करना चाहते हैं उसके घर के पीछे डाल देना है यकीन मानिएगा मात्र दो घंटे के अंदर आपके पास दोड़ा चला आएगा और दो या तीन दिनों के अंदर पूर्ण रूब से आपके वश में हो जाएगा ये टोटका सरल तो है ही साथ ही असरदार भी है आप इस टोटके को अवश्य कीजेगा आपका मन चाहा प्यार आपको हासिल हो जाएगा टोटका नहीं समझ आया है या टोटका करने की विदी नहीं समझ आई है तो गुरु मादा जी से भी संपर्ग कर सकते हैं